Welcome, good morning all dear student. If you new to this channel then subscribe and press the bell icon. आज class eight social science question answer आपके साथ शेयर करेंगे, तो वीडियो के अंत तक बने रहें। फर्स्ट क्वेश्चन की शुरुआत कर रहे हैं, भारत के प्रथम गवर्नर जनरल कौन थे? तो इसका आंसर लिखेंगे, आप जल्दी से लिखिए, Lord William Bentinck. Next question की बात करें तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपके पास है, देख रहे हैं, टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? टीपू सुल्तान कहाँ का शासक था? तो आंसर इसका लिखेंगे, वो मैसूर का शासक था। तो जल्दी से इसका आंसर को लिखें। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो तीन नंबर क्वेश्चन आपके पास है, रैयतवाड़ी व्यवस्था लागू करने का श्रेय किसे प्राप्त है? तो सही आंसर होगा आपके पास थॉमस मुनरो का आंसर लिखेंगे। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देख रहे हैं, भारत में पहली सूती कपड़ा मिल अठारह सौ चौवन ईस्वी में कहाँ स्थापित हुई थी? तो सही आंसर होगा आपका मुंबई, इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तिथि को भारत गणतंत्र घोषित हुआ था? तो आंसर लिखेंगे छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, झारखंड से लोकसभा के लिए कितने सदस्य चुने जाते हैं? तो इसका आंसर होगा चौदह। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, भारतीय न्यायपालिका के शीर्ष पर कौन सा अदालत है? तो इसका आंसर लिखना है, तो आंसर को लिखिए सर्वोच्च न्यायालय। आइए चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट पर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, केरल के तटीय रेत में पाया जाने वाला मोनोजाइट किस प्रकार का संसाधन है? तो सही आंसर होगा संभाव्य संसाधन। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं कि डोभा निर्माण किस प्राकृतिक संसाधन के संरक्षण का एक उपाय है? तो आंसर होगा जल आपके लिए सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, विश्व का सबसे बड़ा कोयला उत्पादक देश कौन सा है? सही आंसर होगा चीन इज राइट आंसर। और नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि बिरसा मुंडा का जन्म कब हुआ था? तो सही आंसर होगा अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में जन्म हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, जमीन की खरीद बिक्री से संबंधित विवाद की सुनवाई किस अदालत में शुरू होती है? तो इसका सही आंसर आप लिखेंगे, आंसर होगा इसका civil court is right answer. Civil court is right answer. Next question की बात अगर करें कि भारतीय गणराज्य में सर्वोच्च संवैधानिक पद कौन सा है? तो आप उसका लिखेंगे संविधान लिखेंगे, लेकिन कोई इसमें राष्ट्रपति भी लिख देता है इसका। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं, भारत की कृषि का कौन सा स्वरूप प्रचलित है? आंसर लिखेंगे मानसून कृषि प्रचलित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो देख रहे क्वेश्चन है, चार्ल्स वुड के नीति पत्र क्या में प्रावधान था? तो चार्ल्स वुड के नीति पत्र को लिखना है। तो चार्ल्स वुड के नीति पत्र में कहा गया है कि प्राथमिक विद्यालयों की मातृभाषा होनी चाहिए और उच्च शिक्षा का माध्यम अंग्रेजी भाषा होनी चाहिए, यही इसकी नीति में बोला गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात अगर करें तो लॉर्ड डलहौजी की हड़प नीति क्या थी, इसके क्या परिणाम हुए, ये आपको लिखना है। तो इसका आंसर लिखिए, राज्य अपहरण नीति था, दो में कुशासन और भ्रष्टाचार के आरोप की नीति, पेंशन और पदों की समाप्ति की नीति, युद्ध और आक्रमण की नीति। प्यारे बच्चों इसका आंसर को लिखिए, राज अपहरण नीति था। दूसरा लिखेंगे कुशासन और भ्रष्टाचार के आरोप की नीति था। तीसरा लिखेंगे पेंशन और पदों की समाप्ति की नीति थी। और चौथा लिखेंगे युद्ध और आक्रमण की नीति थी। क्वेश्चन नंबर अठारह की बात करें तो भारतीय संविधान द्वारा कितने मौलिक अधिकार प्रदान किए गए हैं? तीन मौलिक अधिकार को लिखने की बात कही गई है। तो इसका आंसर को लिखेंगे समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक अधिकार और स्वतंत्रता का अधिकार, संस्कृति और शिक्षा संबंधी अधिकार। तो इस तरह से लिख सकते हैं, समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। तो इस तरह से इसको लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें तो यहाँ पर देख रहे हैं आपका दिया है मृदा निर्माण के मुख्य कारकों का उल्लेख करें। तो इसका आंसर क्या होगा? समय, जलवायु, मूल सामग्री और जैविक तत्व। और इसी को आपको डिफिनेशन करना है और आगे बढ़ा करके लिखना है, क्योंकि ये लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है। मृदा निर्माण के प्रमुख कारक ये सब हैं, समय, जलवायु, मूल सामग्री और जैविक तत्व। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें तो आप देख रहे हैं भारतीय संसद क्या है, भारतीय संसद के कितने सदन हैं और उसके कार्य क्या क्या हैं। इसके दो सदन हैं, आप जान रहे हैं, लोकसभा और राज्यसभा। तो इसके कार्य को भी आपको लिखना है। तो लेकिन देश के लिए कानून का निर्माण करता है और कार्यपालिका का नियंत्रण करता है और वित्त का निर्माण करता है और परामर्श लेना इसका कार्य है। तो इस तरह से इसका आंसर को आप लिख सकते हैं। कार्य भी आपको बता दिए, उम्मीद है आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। बीस नंबर क्वेश्चन की अगर हम बात करें तो अठारह सौ सत्तावन ईस्वी की क्रांति के क्या कारण थे उसको लिखने के लिए कहा गया है। तो आप इसका जान रहे हैं तो आंसर को जल्दी से लिखेंगे। इसका सही आंसर क्या होगा तो जल्दी से आप लिख सकते हैं। ये आपका लॉन्ग टाइप क्वेश्चन है। तो इसका कारण क्या था? सामाजिक और धार्मिक कारण, आर्थिक कारण, सैन्य शिकायत कारण और राजनीतिक कारण, ये इनका मुख्य कारण था। Thank you for watching my video.